जिस प्रकार से पूनम जी ने कहा कि स्पर्श नहीं समझा, बिल्कुल स्पर्श दरअसल जब मैं भी नया था तो मुझे भी स्पर्श नहीं समझता था, क्योंकि यहाँ पे जो स्पर्श की बात करिए यहाँ पे चैतसिक स्पर्श की बात होती है, याद रखिएगा। आप ये बात याद रखिएगा, जब हम बात करते हैं यहाँ पे चक्षु स्पर्श, सोत स्पर्श, घान स्पर्श, जीवा स्पर्श, तो यहाँ पे जो स्पर्श क्या है, ये, ये भौतिक स्पर्श नहीं। भौतिक स्पर्श की जब बात होती है तो सिर्फ कायिक स्पर्श की, जब काया में होता है इसी में भौतिक स्पर्श की बात होती है। जब आपकी काया को टच कर रहे हैं तभी भौतिक स्पर्श की बात होती है। उसके अलावा जो स्पर्श होता है वहां पे अभिधम्म के हिसाब से चैतसिक स्पर्श, इसके बारे में बोला जाता है। तो चैतसिक स्पर्श क्या होता है? जब वो स्पर्श जो स्पर्श चैतसिक है वो उत्पन्न होता है, जो कि हर चित्त में पाया जाता है, है ना। जैसे पैरालिसिस, अब पैरालिसिस है क्या हो पाता है कि पैरालिसिस वालों जो है उसमें वो स्पर्श उनको नहीं होता है, इसलिए पैरालिसिस वालों को वो पैरालिसिस हो जाता है उनका वो, है ना। तो इसलिए उस पर, उसको भी मैं और डीपली समझाऊंगा अपने नेक्स्ट लेक्चर में। तो इसी प्रकार बताइए अगर आपको जो नहीं समझा। Yes we can understand Bhante ji, okay okay okay. और मैं क्या कह रहा हूँ कि एक बार अभी जब नेक्स्ट क्लास होंगी तो एक बार आप आदित्य पर्याय सुत्त ने क्या पढ़ लीजिएगा पहले, ठीक है, पहले पढ़ लेंगे तो आपको भी जो डिफिकल्टीज रहेंगी ना वो अच्छे से समझ जाएंगी कि हाँ मुझे कहा कि शब्द में नहीं समझना है। और आपको अगर आप मुझसे फिर मुझे पहले मैसेज डाल सकते हैं कि भंते जी इसमें ये शब्द को थोड़ा स्पष्ट कीजिएगा तो मैं आपको समझा पाऊंगा। हाँ राकेश दत्त जी, आपका जो सवाल है कृपा करके आप टाइप कीजिए, बताइए आपका क्या सवाल है। तो
कीजिए।
राकेश जी आप माइक अनम्यूट कर सकते हैं, आपका कोई सवाल है आपको पूछना है।
नमो बुद्धाय भंते जी।
नमो बुद्धाय।
भंते जी आप आज कह रहे थे मैत्री चित्त के बारे में, तो मैत्री चित्त क्या मैत्री साधना को बार बार मन में करने से ही उत्पन्न होता है या फिर उसके लिए कुछ और?
नहीं नहीं, देखिए सिर्फ देखिए मैत्री चित्त, मैत्री कोई चित्त नहीं है पहले तो, मैत्री चैतसिक है, ठीक है। लेकिन आप जो कह रहे हैं कि मैत्री को बार बार उत्तर करने से मैत्री आपकी कब डेवलप हो जाएगी आपको कब पता चलेगा? जब आप में ईर्ष्या उत्पन्न हो रही है क्या?
हाँ।
अगर आप में ईर्ष्या उत्पन्न हो रही है तो समझ जाइए आप मैत्री को उतना डेवलप करने के है। जो मेरा कल का, आपने कल का उपदेश सुना है क्या मेरा?
नहीं।
इसके ये आपने मेरा मतलब या पहली बार, पहली बार अटेंड कर रहे हैं क्या मेरा लेक्चर?
हाँ पहली बार।
हाँ तो आ, आ, सालवे जी आप इनको प्लीज मेरा वो लिंक शेयर कर दीजिएगा, ठीक है।
ओके।
कल के प्रवचन का। आपने क्या अवश्य वो जो लेक्चर है ना कल का आप सुनिए, ठीक है, उसमें बहुत सारी बातें क्लियर की गई है मैत्री को। अगर आप में ईर्ष्या उत्पन्न हो रही है तो मैत्री चित्त अभी तक उतना डेवलप होने का है और समय लगता है उसको डेवलप होने के लिए। तो आप में ईर्ष्या उत्पन्न नहीं होनी चाहिए कभी किसी को लेके, किसी बात को लेके द्वेष, द्रोह, है ना, ऐसे अगर भाव उत्पन्न हो रहे हैं तो तब आपका मैत्री चित्त डेवलप होने का है। क्योंकि चेतो विमुक्ति में एक मैत्री चेतो विमुक्ति भी है। तो इसलिए हम सिर्फ ऐसा नहीं, हमें चित्त को जानना होगा कि अरे अभी तो मेरे मन में ईर्ष्या उत्पन्न हो रही है, फिर तब आपको मैत्री भावना करनी पड़ेगी।
हम्म।
फिर मैत्री भावना कैसे करनी है? आप ऐसा बोल के सिर्फ मैत्री भावना नहीं कर सकते, उसका मंगल हो, उसका मंगल हो। उस समय मन को, क्योंकि वो सिर्फ ऊपर से होगा, जो उसके, उसको लेके अंदर में संस्कार जड़े हैं, जो अंदर में जो लेके द्वेष अनुशयों के रूप में आप बोलिए, वो नहीं हटेंगे। अगर आप ऐसा बोलेंगे नहीं, नहीं उसका मंगल हो, उसका कल्याण हो, उसका, जब आपके मन में ईर्ष्या हो रही है और तब ऐसा बोल रहे नहीं उसका मंगल हो, उसका कल्याण हो, तो क्या जाएगा उस समय के लिए वो चित्त तो हट जाएगा, पर जो अनुशय के रूप में उसके प्रति जो द्रोह जो द्वेष है वो नहीं हटेगा। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसको लोगों को भावना करनी पड़ेगी, भावितब्बं। ये भावना बहुत प्यारा शब्द है, मुझे बौद्ध बौद्ध साहित्य में भावना शब्द सबसे ज्यादा पसंद है। और उपासक के लिए तो समाधि ज्यादा भावना शब्द इस्तेमाल किया भगवान बुद्ध ने। ये तो भिक्षुओं के लिए जो समाधि शब्द इस्तेमाल किया भगवान ने, और उपासकों के लिए भावना, इतना प्यारा शब्द है भावना। तब भावना करनी होगी तो भावना कैसे होगी? मैंने कल पाँच तरीके से बताया भावना कि आपको उसके कायिक कर्म देखने पड़ेंगे, नहीं तो वाणी कर्म देखिए, नहीं तो मानसिक कर्म देखिए, ऐसे अलग अलग तरीके से मैंने भावना के बारे में कल के उपदेश में थोड़ा बहुत बताया, तो आप उसको देखिए। जी समझा आपको
ठीक है। ठीक है भंते, मैं समझ गया।
राकेश जी?
हाँ मैं समझ गया भंते।
अगर और कोई शंका हो तो आप पूछ सकते हैं, क्योंकि मैं समझता हूँ आपने जो प्रश्न पूछा वो अपने आप में कठिन है, क्योंकि वो जो बात है वो हर किसी को डिफिकल्टीज आती है।
नहीं नहीं भंते। ठीक है भंते।
क्योंकि आजकल के लोग होता है कि सिर्फ हाँ इस प्रकार से बोलना कि हाँ उसका मंगल हो, उसका भला हो, उसका कल्याण हो, सिर्फ वो बोलने से मैत्री नहीं होती है। हाँ वो प्रथम चरण है, वाणी से आपका जो वाणी की विज्ञप्ति है वो अच्छी हो रही है, पर उसके साथ जो हार्मोन रिलीज होते हैं, क्या वो काया पे अनुभव कर पा रहे हैं क्या वो मैत्री को? आपको पता, आपको समझना चाहिए कि जब भी आप कोई चिंतन करते हैं, मनन करते हैं, जब भी चित्त में कुछ धारण करते हैं तो चित्त उसी आकार का हो जाता है, और चित्त उसी आकार का हो रहा है तो पूरे शरीर में भी वैसी पुलकितता, वैसा आनंद अनुभव होना चाहिए वो बोलते समय। आप काया के स्तर पे उस मैत्री को अनुभव कर पा रहे हैं क्या? क्योंकि जो आपके हार्मोन्स है, साइकोलॉजिकल जो न्यूरोट्रांसमीटर्स है वो भी रिलीज होते हैं ना, जिसे हम हैप्पी हार्मोन्स भी कह सकते हैं साइकोलॉजी की भाषा में। तो आपको काया के स्तर पे भी वैसा अनुभव होना चाहिए। नो, भावना मीन्स meditation और प्रेयर नहीं होता है मिनी जी। meditation के लिए अपने आप में एक अलग शब्द है, समाधि, ध्यान। ओके, भावना मतलब उसे भावित करना, उसे घुमाना, उसे कंटिन्यू करना, भावितब्बंग। जैसे भव शब्द में पदसमुत्पाद में देखें, जैसे भव, भावितब्बंग, भावित होना, ये सब एक ही शब्द, एक ही रूट से है। उससे बढ़ाना, उसे चलाना, उसे आगे करना, वो होता है भावना।
और राकेश जी अगर आपको और इसमें बारे में अगर कुछ नहीं समझा तो आप पूछ सकते हैं। आदित्य, आदित्यन, आदित्यो मीन्स, ओहो विभोर सावले जी, आपने तो काफी ग्रामेटिकल प्रश्न पूछ दिए हैं। मैं बता दूं कि मेरा ग्रामर बिल्कुल अच्छा नहीं है, मेरा लैंग्वेज किसी भी लैंग्वेज में ग्रामर अच्छा नहीं है, इवन इंग्लिश में भी, हिंदी में भी। मुझे तो हिंदी में विलांटी तो जमती नहीं थी कि बड़ी की मात्रा कौन थी, छोटी की मात्रा कौन थी है। बचपन में जब लिखता था मैं हिंदी का पेपर तो जहां जगह दिखी वहां विलांटी डाल दूंगा, ऐसा होता था। एक बार हमारे टीचर ने मुझे बुला दिया था कि तोशिक आओ दूसरा पढ़ो, तुमने जो लिखा है जवाब पेपर चेक कर रहे होंगे मेरा, तो उन्होंने कहा कि जवाब पढ़ो, तो मैंने जवाब पढ़ा। तो मैं मैम को पूछा कि मैम ये जवाब गलत है क्या, ये, क्या कहते मराठी का पेपर था। मैंने पूछा मैम जवाब गलत है क्या, तो कहते नहीं बेटा जवाब तो सही है, पर पेपर मराठी का और तुमने जवाब हिंदी में लिखे थे। तब तो मुझे भी समझता नहीं था हिंदी मराठी का फर्क। सो मुझे उतना मैं इसको डिटेल में नहीं बता पाऊंगा, आदित्य, आदित्यानंग और आदित्यो, ठीक है, पर आदित्य ये शब्द अलग हो जाता है। आदित्य स्पेशली सूर्य इस अर्थ में इस्तेमाल हुआ, जिस प्रकार भगवान बुद्ध का जो गोत्र था वो आदित्य गोत्र से थे, मतलब सूर्यवंशी थे, है ना। थैंक यू मिनी जी। और किसी कोई प्रश्न है? हाँ मिनी जी पूछिए।
अनम्यूट कीजिए।
हम्म, नमस्ते भंते जी। हाँ, नमो बुद्धाय।
नमस्ते।
अ, हाँ, प्रश्न ये था कि अ, लोग अपने ऊपर गुस्सा क्यों करते हैं जब हमने गलत भी नहीं किया होता है, और स्पेशली जब हम धम्म सुनने के लिए बहुत प्रयत्न करते हैं, तो ऐसी चीज के ऊपर भी गुस्सा आ सकता है क्या किसी को कि हम धम्म क्यों सुनते हैं?
जी बिल्कुल आ सकता है, अगर उनको उस बात का महत्व नहीं पता तो ऑफ कोर्स उनको लगेगा कि आप समय बर्बाद कर रहे हैं, है ना। और क्योंकि अगर उस व्यक्ति, उस व्यक्ति के मन में आपको लेके मैं हूं, यानी आप वो आपको अपना समझता है, तो ऑफकोर्स आपको बोलेगा वो, क्योंकि वो लगेगा अरे ये तो समय बर्बाद करे, दूसरा कोई काम कर लो, है ना। तो उसको अगर इस बात का महत्व नहीं पता तो ऑफकोर्स उसके हिसाब से काम बेकार है, और इसके चलते वो कहेंगे आपको, वो बोलेगा इंसान। तो जब तक महत्व पता नहीं चलता तब तक असंभव। इसलिए भी आप देखिए बचपन में जब भी हमें कुछ पढ़ाते थे तो पहले उसका स्कोप बताते थे कि इस सब्जेक्ट का, इस विषय का स्कोप क्या है, तो उसी प्रकार देखिए भगवान ने अक्सर कहा कि जो जीवन में दुख देखता होगा उसे, उसके लिए मेरा धम्म है, जो इस संसार में भय देखता होगा उसके लिए धम्म है। ये धम्म किन लोगों के लिए सबसे पहले समझ जाइए, समझ जाना होगा यहाँ पे बैठे सभी लोगों को कि धम्म हर एक के लिए नहीं है। मैं हमेशा अपने प्रवचन शुरुआत से मैं प्रवचन में अपने कहते आ रहा हूँ, जब से मैं भिक्षु बना, जब से मैं भिक्षु बना हूँ, सामने बना हूँ, मैंने हमेशा कहा ये धर्म सभी के लिए नहीं है। ये धर्म सबसे पहले विद्वानों के लिए है, ये धर्म उनके लिए जो संसार में दुख देखता है। अगर आप संसार में दुख नहीं देखते तो आपको इस धर्म की आवश्यकता ही नहीं है। आपको संसार में सुख ही सुख दिख रहा है तो आपको इस धर्म की आवश्यकता नहीं है। ओके,
वंदामी भंते जी.
हाँ बोला।
हा, भंतेजी माझा प्रश्न होता, काल जो का शिक आपण शिकलो ते असंस्कारिक आणि संस्कारिक चित्ताबद्दल, अ, तर ते त्याच्यावर म्हणजे असंस्कारित जेव्हा असेल म्हणजे दुसऱ्यांकडून अ, आपल्याला प्रेरित केलं जाते क्रोधी बनायसाठी किंवा आपण हा ससंस्कार स्वसंस्कारिक आणि जे असंस्कारित नाही, असंस्कारित स्वप्रेरित आहे तर अ, हो ना.
हम्म, स्वसंस्कारी कहते हैं। हम्म, असंस्कारी मतलब जो स्वयं से उत्पन्न हुआ।
अच्छा, और हर बार अगर हम गुस्सा करें लेकिन किसी किसी के भड़काने पर तो क्या उसका जो हमें ये मिलेगा अ, कर्म विपाक वो क्या कम रहेगा?
हाँ, वो कम रहता है, उसके मुकाबले वो कम रहता है। चाहे वो आप पुण्य देखो, पुण्यों में भी ये जो चित्त, ये जो जितने भी इस काम लोक के चित्त है, मनुष्य लोक के चित्त है, ठीक है, या जिस, जिनके पास ये छह के छह इंद्रिया, उनके जितने भी चित्त चित्त है, उन सभी वो सारे एक तो ससंस्कारिक होते हैं या असंस्कारिक होते हैं, अर्थात किसी और के द्वारा प्रेरित होते हैं, प्रेरित प्रेरणा करने पर किए हुए होते हैं या खुद के द्वारा। तो जो खुद के द्वारा किए होते हो, चाहे वो कुशल हो या अकुशल हो, उसका प्रभाव विपाक अच्छा रहेगा, ज्यादा रहेगा, प्रभावशाली रहेगा। और जो किसी और के द्वारा प्रेरित किए, जैसे पुण्य, अभी समझ जाओ आ, कोई इंसान पुण्य करने जा रहा है, उसने उसने आपको भी समझा रही तुम भी करो, अच्छा रहेगा तुम्हारे लिए करना, तो आपको ही पुण्य करने की इच्छा हुई किसके, उसके कारण, है ना। तो क्या हो गया आपको, आ, तो आपका जो चित्त होगा वो क्या होगा, ससंस्कारिक, मतलब किसी और से प्रेरणा देने पर। या फिर आप इसका एग्जाम्पल लीजिए, जेत, जेत राजकुमार का, राजकुमार था वह, जेत राजकुमार ने वन दान किया, आधा गार्डन, आधा जो थोड़ी जमीन बची थी जिसपे सिक्के नहीं बिछा पाया अनाथ पिंडिका, वो उसने खुद के तरफ से दिया। पर खुद की तरफ से कब दिया, जब उसने अनाथ पिंडिका को देखा कि अनाथ पिंडिका इतना दान कर रहा है उस व्यक्ति के लिए, तो व्यक्ति कितना महान होगा, उसका त्याग देख के इसमें प्रेरणा जागी। तो जो जेत राजकुमार का चित्त था वो था ससंस्कारिक, पर अनाथ पिंडिका का जो चित्त था वो था ससंस्कारिक। ठीक है, और, और एक मिलता है कि एक, एक कश्यप बंधु के या किसी के तो भी कश्यप जो आगे जाके अच्छा बहुत बड़ा ये बनता है बनते, वो भी उस, उसके, उसके और उसके पत्नी के पास एक ही कंबल छोड़ने के लिए, तो दोनों ने तय किया था कि देखो तुम दिन में जाओ मैं रात में जाऊंगी, या मैं रात में जाऊं तुम दिन में जाओ। तो ऐसा कहते हैं कि तुम प्रवचन सुन के आओ, फिर जब तुम वापस आओगे तो मैं चादर अपने अंग पे ओढ़ूंगी और मैं जाऊंगी सुनने के लिए प्रवचन। तो जब पति जाता है प्रवचन सुनने के लिए तो प्रवचन सुन सुन के उसको इतनी इच्छा होती है कि मैं शाल दूं, शाल दूं, शाल दूं, पर वो दे नहीं पाता कि उसके एक ही शाल दे उसकी पत्नी देती है। आखिर में तीसरे प्रहर में वो अपनी शाल निकाल के दे देता है। तो ये उसका जो देने का जो भाव उत्पन्न होता है ये कौन है? असंस्कारी, क्योंकि स्वयं से उत्पन्न हुआ वो धर्म सुनने के बाद। उस धर्म में नहीं कहा था कि दान दो, ये उस, उस, उसको खुद को धर्म सुनने खुद देने की इच्छा होती तो उसका क्या है वो असंस्कारिक। इन्फ्लुएंस बाय अदर्स ससंस्कारिक, यस, सेल्फ मोटिवेट बाय असंस्कारिक। आप अभिधम्मा पढ़ रहे हैं क्या मिनी जी? जी जी बिल्कुल, खूब खूब छान वाटलं वर्षा आंबुरे जी ऐकून मला खरं म्हणजे आशा करता हूँ आप ठीक है बनते। मेरा सवाल है क्या भग, क्या, क्या भगवान ने भिक्खु और उपासकों के लिए समान धम्म रखा है या यह अलग अलग रखा है? वैसे धम्म में भगवान अनित्य को क्यों स्थान दिया, कृपया प्रकाश डालिए। बिल्कुल नहीं, देखिए धम्म सभी के लिए समान है, पर जो विषय वस्तु है बताने की वो अलग अलग है। अगर भिक्षु को बता रहे हैं तो उसकी वस्तु, उसकी विषय वस्तु अलग अलग रहती है, और उपासक को बता रहे हैं तो उसकी विषय वस्तु क्या है, अलग रहती है। आप समझिए, अब अगर मुख्य रूप से देखेंगे तो भिक्षु के लिए मोस्टली शील समाधि प्रज्ञा है, पर उपासकों के लिए दान शील और भावना है। पर इसका मतलब ये नहीं है कि ये इधर नहीं और उधर नहीं जा सकता, हो सकता है, बिल्कुल आप समझ सकते हैं, अगर आपकी प्रज्ञा उतनी तीक्ष्ण है तो आप समझ सकते हैं। लेकिन कैसा है कि भिक्षुओं के लिए शील समाधि प्रज्ञा है और उपासकों के लिए दान शील भावना है। इसके लिए और एक मैं उदाहरण देता हूं कि अनाथ पिंडिका, अनाथ पिंडिका का जब मृत्यु का समय पास में आया तब सारीपुत्र उनसे मिलने के लिए, और सारीपुत्र बिस्तर पर लेटे हुए थे, अनाथ पिंडिका उठ नहीं पा रहे थे, बहुत उनको माइग्रेन वगैरह पेन था, शरीर बहुत तप रहा था, तो बहुत दुखद वेदना में थे वो। तब सारीपुत्र ने उनको उपदेश दिया। उपदेश देने के बाद सारीपुत्र, सॉरी सारीपुत्र ने उपदेश देने के बाद अनाथ पिंडिका कहते हैं कि भंते मुझे मतलब आदमी रो देता है, तो सारीपुत्र पूछता है कि तुम रो क्यों रहे हो? कि भंते इतना सुंदर उपदेश, इतना प्यारा उपदेश, मैं इतने सालों से भगवान बुद्ध की सेवा कर रहा हूँ, इतने सालों से मैं भगवान बुद्ध को वंदन कर रहा हूँ, उनके उपदेश सुना, पर आज तक मुझे इतना सुंदर उपदेश क्यों सुनने के लिए नहीं मिला और आज ही मुझे क्यों आ, सुना, इतना इतना देर क्यों? तब क्या सारीपुत्र कहते हैं भगवान, तब सारीपुत्र कहते हैं अनाथ पिंडिका को कि भगवान बुद्ध ने उपासक को ऐसे उपदेश देना मनाही की है, इसलिए मैंने आपको नहीं बताया। और वो उपदेश पंचस्कंध को लेके था, उपदेश पंचस्कंध को, जो कि अभिधम्म रिलेटेड विषय होता है, ठीक है। फिर सारीपुत्र जब वापस भगवान को आते तब भगवान पूछते भी है सारीपुत्र को कि तुमने क्या उपदेश दिया, तो बोलते मैंने पंचस्कंधों पे उपदेश दिया। फिर अनाथ पिंडिका क्या बोला, अनाथ पिंडिका समझ गया था और उसने बोला कि मुझे उपदेश क्यों नहीं अभी तक क्यों नहीं दिया गया।
तब भगवान का कहना था कि उप-, उपासकों को नहीं समझेगा, इसलिए मैंने इस विषय के हिसाब से मना किया था कि ऐसे उपदेश मत दो। पर क्योंकि अनाथ पिंडिका समझ गया तो ठीक है, आगे से उपासक को भी पंचस्कंदों पे उपदेश दिया करो। तो हाँ, विषय वस्तु धम्म सभी के लिए समान ही है, क्योंकि आखिर में धम्म क्या है, चार सत्य और आर्य अष्टांगिक मार्ग, पर उसको किस विषय वस्तु में किस पर्याय में समझाना है यह अलग अलग है, यह भगवान ने बना के रखा है। पर अगर उसमें प्रज्ञा है तो वो समझ सकता है। तो उसी प्रकार विषय वस्तु थोड़ी सी अलग हो जाती है समझा, सम, सम, समझाने के लिए, क्योंकि अगर हम देखते भी है, अगर हम उपदेश देखेंगे पूरे त्रिपिटक में, तो जब भगवान बुद्ध ने भिक्षुओं को समझाया तो उसकी विषय वस्तु थोड़ी सी अलग रही है, और जब उपासकों को समझाया तो उसकी विषय वस्तु क्या रही है, थोड़ी सी अलग रही है। हम जब देखते हैं जो भगवान बुद्ध ने जो उपदेश दिए भिक्षुओं को, वो हमेशा पंचस्कंदों को लेकर रहा है, धातुओं को लेकर रहा है, हमेशा जो गुण गंभीर अभिधम्म जो अभिधम्म के जो टॉपिक रहे वो रहे हैं। और जो उपासक को लेके है वो दान, कर्म फल, विपाक, इन, इन विषयों को लेकर रहा है, दस कर्म वस्तु को लेकर रहा है। अगर आप देखिए ज्यादातर मेजोरिटी, पर कुछ कुछ उपासकों को भी बहुत ही गंभीर उप-, उपदेश भगवान ने दिए हैं। ठीक है, उसके अलावा आपका दूसरा प्रश्न था, वैसे धम्म में भगवान, वैसे, अ, क्या है प्रश्न आपका, भगवान धम्म रखा है या अलग अलग रखा है? वैसे ही धम्म में भगवान ने अनित्य को क्यों स्थान दिया है, कृपया प्रकाश डालिए। भगवान ने अनित्य को क्यों स्थान रखा है? ये बड़ा सु-, बड़ा सुंदर प्रश्न आपको पूछा है कि जो ये जो सारी जो मिथ्या दृष्टि है, ये सारी मिथ्या दृष्टि नित्य के इर्द गिर्द घूमती है। अनित्य बोध होने से ही जो मैं मेरा का भाव है वो टूटता है। और अगर नित्यता को नहीं जान पाए तो आप आसक्ति को छोड़, आसक्ति को छोड़ने का मन नहीं करेंगे, आप आसक्ति कैसे टूट टूटी जाए इसको नहीं जानेंगे। तो इसलिए नित्य अनित्यता को जाने बिना आप इस क्षण भंगुरता को नहीं जान पाएंगे, आप आसक्ति किस प्रकार दुखद है यह नहीं जान पाएंगे। व्यक्ति आसक्त इसलिए हो रहा है, आसक्ति जहां पे व्यक्ति आसक्त हो रहा है आप समझ जाओ वो अनुभव के स्तर पे कहना कि नित्यता को मान रहा है। तो इस आसक्ति को तोड़ने के लिए अनित्यता को जानना बहुत जरूरी है। ठीक है, तो इसलिए भगवान ने अनित्य का सिद्धांत दिया, और अनित्यता पहले से ही है पर व्यक्ति इस अनित्यता को बोध नहीं कर पाए। ठीक है, थोड़ा पढ़ा है, यदि कोई गुस्सा करे और हम रिस्पॉन्स में चुप रहे, कुछ बो, कुछ बोले नहीं, परंतु मन में सैड फीलिंग हो, एंगर नहीं, तो उसका कर्म खराब होता है क्या? ऑफ कोर्स मैंने कल ही पढ़ा है अभिधम्म के दृष्टिकोण से कि अगर मन उदास हुआ है तो कौन सा चित्त है? द्वेषयुक्त चित्त है, अकुशल चित्त है। तो अकुशल चित्त उत्पन्न हुआ है तो उसका कुछ ना कुछ कर्म तो बनेगा ही बनेगा। ठीक है, यदि आने को समझे कि अकुशल मन में आ रहा है लेकिन किसी को कुछ कहा नहीं और शरीर से कुछ कम नहीं किया तो उसका विपाक आता है क्या? ऑफ कोर्स शरीर से नहीं हुआ है, वाणी से नहीं हुआ है, पर मन, मन भगवान ने तीन कर्म पता है, काया वाचा मन, मन से तो हुआ है, मन चित्त उत्पन्न हुआ है तो मानसिक कर्म मनोकर्म बनेगा, वो संस्कार उत्पन्न हुआ है।
और किसी का कोई प्रश्न है? और एक न्यू मैसेज, उसको बाहर कैसे निकालते हैं जो मन से उत्पन्न हुआ है? ठीक है, समय समय पे बार बार उत्पन्न होते रहेगा। भगवान तृष्णा की परिभाषा में भी कहते हैं कि तृष्णा निरोध की परिभाषा में भी कहते हैं, दुख दुख निरोध सत्य में भी कहते हैं कि इसे बार बार त्यागना पड़ता है, इसे बार बार छोड़ना पड़ता है, इसे बार बार हटाना पड़ता है। तो हटाने के तरीके मैंने कल आपको बताया है। इसके अलावा वितक्कटन, वितक्कथान सुत्त जो है उसको आप एक बार पढ़ लीजिए, उसमें भी कई उपाय बताए गए हैं भगवान बुद्ध ने। इसके अलावा सब्बासव सुत्त मध्यम निकाय में आता है, उसको भी एक बार पढ़ लीजिए, वहां पे भी भगवान ने बताया कि कैसे क्या हटाया जाता है।
वंदामी बनते वंदा बनते हम लोग तो गृहस्थ हैं, हमारे साथ तो हर दिन कुछ ना कुछ तो होता ही रहता है।
जी बोलो।
हर टाइम हम लोग समता में तो नहीं रहते, कभी आज अच्छा होता है कल बुरा होता है, तो क्या कर सकते हैं? मतलब अभी थोड़ी देर पहले मतलब भगवान भगवान ने गृहस्थों के लिए अलग अलग बताया, धम्म सबके लिए एक है पर उनके समझ के हिसाब से बताया। तो डेली लाइफ में हमें कैसे मतलब अपने आप को स्टेबल रखना चाहिए? फॉर एग्जाम्पल कल मैं कुछ हुआ नहीं था पर मेरा मन उदास हो गया था, किसी के साथ झगड़ा नहीं हुआ था लेकिन फिर भी मन उदास हो गया था, कुछ करने का मन नहीं कर रहा था, तो ऐसे समय में हम क्या कर सकते हैं?
ऐसे समय पे आप उपदेश सुनिए, कोई उपदेश अगर मन कर रहा है या कोई धम्म कार्य कीजिए जिसमें आपको आनंद होता है, पर वो कार्य कैसा कुशल होना चाहिए, वो करने का प्रयास कीजिए, है ना। या फिर श्वास पे ध्यान दीजिए, क्योंकि कैसा होता है कि हम हर बार कॉज पता नहीं लगा सकते कि कॉज क्या आया है, ठीक है, कि किस कारण से मुझे मुझमें उदासी आई है, है ना। और अगर एक घोषणे के पीछे गए तो और इंसान व्याकुल हो सकता है कि क्या क्या है। तो वो ना करते आप श्वास पे ध्यान दीजिए या कोई कुशल कर्म कीजिए दस पुण्य कर्म वस्तु से, है ना, या प्रवचन सुन लीजिए।
ओके।
अपने चित्त को जो है ना ढालना सीखना होगा हमें, ढालना, हमें आकार देना है अपने चित्त को, ठीक है ना।
हाँ, मुझे
तो दस पुण्य कर्म वस्तु जो है हमेशा उसको आगे रखते हुए उसके हिसाब से कर्म करने का प्रयास कीजिए।
अच्छा, और एक एक और चीज, हम किसी के लिए दान पुण्य करते हैं, अभी आपने बोला ना कि किसी को देख के हमारे मन में संस्कार आता है वो करने का, पुण्य कर्म करने का, खुद से आता है उसका वो अलग, और किसी को बोलने के बाद जो आता है वो अलग। वैसे ही अगर हम किसी के लिए करते हैं, किसी के नाम से दान पुण्य करते हैं, तो उसका भी क्या उसको बेनिफिट मिलता है?
जिसके नाम से दान पुण्य कर रहे हैं। क्या रश्मि जी, आपने वो वाला पुण्य, वो वाला प्रवचन सुना है क्या मेरा पुनर्नुमोदन पे?
हाँ, हाँ। आ, नहीं, वो पत्ती मोदन का वो सुना है, वो आ, सुना है, पर वो मृत व्यक्ति का, जिंदा व्यक्ति का मैं पूछ रही हूँ, जैसे कि हम लोग करते हैं ना।
अगर उसके पुण्य होंगे, उसके पुण्य होंगे तो देखो आपका पुण्य क्या करता है, उसके पुण्य उठाने का काम करता है।
हाँ।
उसके पुण्य होंगे तो उसको लाभ होगा।
अच्छा।
अच्छा, मतलब वो बेनिफिशियरी है ना, क्योंकि हम बहुत ही इच्छा से करते हैं हर किसी के लिए।
क्योंकि अंगुलीमाल का उदाहरण मिलता है हमको।
ओके।
अंगुलीमाल ने अपने दिया था ना, अपने क्या था, सत्य, सत्य देखा जाएगा तो इसके लिए सत्य क्रिया ये शब्द है, सत्य क्रिया मोस्टली लागू होती है, क्योंकि ऐसा उदाहरण मिलता नहीं है कि अपने आ, मैंने इसके नाम से पुण्य किया उसके नाम से पुण्य किया, तो ऐसा तो मिलता नहीं मुझे हाल उदाहरण है।
हाँ। ओ,
पर मोस्टली सत्य क्रिया का मैंने बारे में सुना है, सत्य क्रिया करते हैं तो हो जाता है।
हाँ, सत्य। हाँ, वो अंगुलीमाल बनते बोलते हैं, वो पता है मुझे, वो मैंने सुना है।
सत्य क्रिया, सत्य क्रिया आप कीजिए अगर आपको सही में करना है तो।
हाँ। ओके, थैंक यू भंते।
भंते जी, वंदामी भंते जी.
विभोर जी, आप
हाँ, भंते जी.
मंगल कौन? हाँ, सालवे जी, सावले, सावले जी।
मी हाँ. माझा प्रश्न होता की आपण म्हणजे प्रत्येक क्षणाक्षणामध्ये एका क्षणात किती विचार येऊन जातात आपल्या डोक्यामध्ये, एका क्षणामध्ये किती येऊन जातात. मग त्यावेळेला आपलं आपलं चित्त नेमकं कोणतं आहे, म्हणजे आपण रागीट आहोत की शांत आहोत हे आपल्याला काही कळत नाही. पण आपण आता हे धम्म ऐकतो किंवा प्रवचन ऐकतो तर त्याच्यानुसार प्रत्येक गोष्टीवर कसं रिॲक्ट व्हायचं हे जर आपलं असं म्हणजे हळूहळू जर करत आहोत तर एकाच वेळेला कसं शा- जिथं रागा राग येत आहे पण तरी आपण शांत राहतोय, म्हणजे हे फक्त आपण दिखावा करत आहोत, म्हणजे मनातून आपलं चिडलेलं आहोत पण फक्त नाही चिडायचं नाही आपल्याला, फक्त दिखावा करतोय. तर मग ते आपलं चित्त कसं झालं, म्हणजे आपण तर मग ते
नहीं नहीं, दिखावा नहीं है। हो गया प्रश्न पूरा हो गया आपका?
हा हा जी जी.
नहीं नहीं, दिखावा नहीं है। दरअसल आप प्रयत्न इस बात का कर रहे हैं कि ठीक है मन में उत्पन्न हुआ है, कम से कम मैं वाणी से प्रकट ना करूं, क्योंकि वाणी से प्रकट करूंगा तो वाणी से भी कर्म बन जाएगा, काया से प्रकट करूंगा तो काया का भी कर्म बन जाएगा, मतलब तीन लेवल का कर्म बन जाएगा ना। आपने मन में रखा पर कम से कम उसे वाणी पे नहीं आने दिया, तो कम से कम आपका वाणी का तो संवर है। भगवान तीन तरह का संवर भगवान धम्मपद बताते हैं ना, तीन तरह का संवर, काय न संवरो साधु साधु वाचा न संवरो मन सा संवरो साधु साधु सब्बत संवरो, कि तीनों तरह के संवर करना पड़ता है। मन से संवर करना थोड़ा हार्ड होता है, ठीक है, चलो कम से कम आपके मन में आया है पर आपने वाणी से बोल के नहीं दिखाया, काया से बोल के नहीं दिखाया, तो कम से कम आपके शील नहीं टूटे। शील जो है ना, शील काया और वाणी के संवर के लिए है, मन के संवर के लिए समाधि है। तो आपका समाधि का स्तर होने का है तो ठीक है, मन पे मन में उत्पन्न हो जाता है, पर कम से कम आपने उसे वाणी से बोल के नहीं दिखाया, काया से करके नहीं दिखाया, तो आपके शील नहीं टूटे। और आपने वाणी से बोल के दिखा दिया, काया से करके दिखा दिया, तो आपके वो शील क्या हो गए, टूट गए। समझे? तो कम से कम आपके भले मन में आया है पर आपके शील नहीं टूटे। समझे आपको? साल जी कारण दुसरा उदाहरण देऊन सांगतो.
हो भंते नाही समजलं मला, समजलं. पण मला कसं वाटते मग आपण आपल्याशीच खोटं बोलतोय ना, की आपण आपल्याला राग येतोय पण तरी पण आपण दाखवतोय किंवा आपल्या मनात हे काय करत का आहोत आपण.
जर तुम्हाला माहित आहे की तुमच्या मनात राग उत्पन्न झालेला आहे तर ते दिखावा नाहीये. ऍटलिस्ट तुम्हाला तर माहित आहे ना की तुमच्या मनात राग झालेला आहे.
हो हो.
वो पुराने समय में गीत था ना, तोरा मन दर्पण हो जाए,
<laughs> हो.
तो वो कम से कम आपका मन आपके दर्पण है, आप अपने आप को देख पा रहे हैं कि मेरे में राग उत्पन्न हुआ है। तो जब आप ये जानते कि मेरे में राग उत्पन्न हुआ है तो आप खुद को लेके गलत छवि नहीं तैयार करते हैं।
अच्छा।
खुद को लेके एक झूठा दिखावा तैयार नहीं करते आप। मैंने जो देखा है अक्सर आज के मैंने कई सारे लोग भिक्षु देखे हैं कि बाबा ऐसे बोलना नहीं चाहिए, सॉरी, मैंने ऐसे कई सारे लोग देखे कि अच्छा अच्छा अभ्यास करने वाले भी नहीं जान पाते कि लोग खुद में भाई उनमें कितना राग है, उनमें द्वेष है, उनमें कम से कम आपको पता है तो आप उनसे आगे हो। हमें जब हम ध्यान का अभ्यास करते, उपाधिक उपासक होते हुए या अगर हम उतना समाधि में नहीं पहुंचे हैं तो क्या होता है कि हम उसको हटा नहीं पाएंगे एकदम से कि राग उत्पन्न हटा दो, द्वेष उत्पन्न हटा दो, नहीं, हम क्या कर पाएंगे, जान पाएंगे। और बुद्ध की जो शिक्षा है जानने से तैयार होती है कि आपने जान लिया ना, क्योंकि अगर आपने हटाने का प्रयास करा, अगर आप ठीक प्रकार से नहीं हटा रहे तो हटाते हटाते हट नहीं रहे, हट नहीं रहा, तो उससे भी मन और खिन्न होता है, उसके फिर नए संस्कार बनते हैं। तो अक्सर प्रयास मत कीजिए उसको हटाने का मन से, क्योंकि उसको, उसको चलते भी क्या हो जाएगा, आपके अलग गलत संस्कार बन सकते हैं अगर ठीक प्रकार से सावधान होकर नहीं हटा रहे तो आप। तो कम से कम आपने इतना जान भी लिया, ठीक है मेरे मन में द्वेष उत्पन्न हो, इतना हो कि आप जान लिए तो भी आप आगे हैं, तो वो दिखावा नहीं है। वो आप खुद को लेके आपने खुद का दर्पण आपके आपने अपने आंखों के सामने रखा है, समझ जाओ,
जी भंते। अच्छा।
ठीक, क्योंकि खुद के नजर में झूठा मत बनाइए, खुद की छवि एटलीस्ट खुद कैसे पता होना जरूरी है।
जी भंते जी, हाँ जी।
ओके,
जी भंते जी, बस वही मतलब दिमाग में चलता था है हमेशा कि अपन तो दिखाते अलग है, मन में तो अलग है, लेकिन कोई तारीफ करे इसलिए झूठ भी वो कर रहे हैं, ऐसा तो थोड़ा चिंता।
नहीं, आपको पता है ना कि मैं झूठी तारीफ कर रहा है, मेरे झूठ, ये तारीफ मेरी झूठी साबित होंगी,
हाँ, जी।
उतने से भी आप अच्छे हैं बहुत, क्योंकि कम से कम आपको पता है कि अरे ये जो बोल रहा है, मेरी जो तारीफ कर रहा है ये सच नहीं है, तो इससे क्या होगा, आप चढ़ेंगे नहीं चने के झाड़ पे। इससे क्या हो जाएगा, आप, आप जो है ना उसको दिल पे नहीं उतारेंगे, उसको अंदर में नहीं उतारेंगे, उसका संस्कार नहीं बनाएंगे, क्योंकि आपको अंदर से पता है ये नहीं है सच, तो वो बहुत कल्याणकारी है, क्योंकि होता है, हम लोग अनंत नहीं हुए ना, इसलिए हम नहीं कर सकते वैसा, ठीक है।
जी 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 भंते जी, और खुद को बहुत काबिल है ऐसा दिखाने के लिए जो हम मतलब लगातार प्रयास, हाँ वो, वो भी वो दिखावा है।
फिर ये दिखावा है, जो जब, जब किसी और को दिखाने की बात आ जाती है तो ये दिखावा।
अच्छा।
आप, आप किसी को दिखा रहे कि देखो मैं कितना शांत हूं, ये मुझे इतना बोल रहा है, पर फिर भी लोगों को दिखा, मन में चेतना हो चल रही कि नहीं लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, ये फिर दिखावा हो जाता है।
हम्म।
पर आप यह सोच के शांत है कि नहीं यार मुझे अपने वाणी के दुष्कर्म नहीं बनाने हैं, है ना, मुझे अपने काय के दुष्कर्म नहीं बनाने हैं, मुझे इसे वाणी से कुछ भला बुरा नहीं बोलना है, अगर मैंने बोला तो इसमें भी दोष फिर से उत्पन्न हो सकता है।
अच्छा जी। हम्म।
यह विचार उस समय शुरू है तो नहीं है। उस समय विचार आपके मन में कौन से शुरू है वो तय करेगा कि वो दिखावा है या आपके कुशल बात है, ठीक है।
अच्छा, हम्म, जी ठीक है भंते जी, हाँ।
और कोई? अरे बाप रे, ओप्पो जी ने बहुत लगा, आपके हाथ दु-, दुखते नहीं है क्या ओप्पो जी?
इससे अच्छा माइक ऑन करके आप पूछ लेते मुझसे। Bhante, does Buddha teaches to deprive whatever desire arise, then it is right that there is no desire in the state of nirvana. Does it mean we have to achieve the state of nothingness, which is nirvana? Is that okay? Is that so? Kindly enlighten. देखिए, सबसे पहली बात तो ऐसा मत सोचिए कि निर्वाण होने के बाद ऐसा कुछ करने का मन ही नहीं करता, बिल्कुल नहीं है। निर्वाण होने के बाद भी मन में कई सारी बातें उत्पन्न होती है कि ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, पर उसमें तृष्णा नहीं होती है। उसमें जो हेतु है अभिधम्मा के हिसाब से, वो कुशल अकुशल उसमें हेतु नहीं होते हैं। ऐसा नहीं, हम देखते हैं कि निर्वाण प्राप्त होने के बाद भी कई सारे भिक्षुओं का ऐसा हुआ कि ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, पर वो उनकी तृष्णा नहीं थी। ठीक है, इस प्रकार से अगर आपको तृष्णा और ऐसे बाकी का जैसे कि असर इच्छा और जरूरत जो करना ही चाहिए वो अलग बात हो जाती है, और इच्छा वाला जिस उदाहरण के लिए मैं अक्सर कोट करता हूँ उदाहरण कि प्यास लगी तो ये नॉर्मल बात हो जाती है, जरूरत है करना ही, प्यास लगी तो पीना ही पड़ेगा। पर मुझे पानी ना पीते हुए शराब पीना है, I want cold drink, I want Coca Coca Cola, I want coffee, I want Pepsi, ये उसकी इच्छा है, ये उसकी इच्छा, और ये दुखद है। पर प्यास लग जाना दुख नहीं है, प्यास लग के जो आगे मिला वो पी लेना वो दुख नहीं है। ठीक है, तो उस ऐसा नहीं कि ऐसा नहीं कि निर्वाण प्राप्त होने के बाद कुछ इच्छा होती नहीं, ऐसा मन में कुछ आता ही नहीं, नहीं ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। धर्म सुनने की इच्छा होती है, धर्म प्रचार प्रसार करने की इच्छा होती है, लोगों को धर्म सही बातें समझाने की इच्छा होती है, है ना, होता है। समझा आपको? Nirvana is not a nothingness. Nirvana हम बस समझाने के लिए बोलते हैं, पर निर्वाण क्या है, एक ऐसी अवस्था है जब तृष्णा उत्पन्न नहीं होती है। तृष्णा का अभाव मतलब निर्वाण है, सिर्फ तृष्णा का अभाव मतलब निर्वाण है, बाकी बातों का अभाव नहीं। ठीक है, तृष्णा का अभाव ही निर्वाण है। समझा आपको ओप्पो जी? जी बनते, सॉरी। अगर हम किसी को माफ करना चाहते हैं पर नहीं हो रहा है तो आप कैसे कर सकते हैं? मैंने कल ही बताया तरीके आपको। रुद्धि जी अपना माइक ऑन कर लीजिए। कल आप कल का प्रवचन आपने सुना है क्या?
अ, नहीं भंते जी, मैंने नहीं, मैं मीन्स आज ही ज्वाइन हुई हूँ, कल का सेशन मैं नहीं कर पाई हूँ।
हाँ, तो प्लीज रुद्धि जी आप कल का सेशन अटेंड कीजिए क्योंकि मैंने उसमें विस्तार से समझाया है। ओके,
हाँ हाँ, ठीक है।
ओके।
वंदना वंदना।
ओप्पो जी आपको समझा क्या निर्वाण के बारे में? वैसे निर्वाण के बारे में तो मैं विस्तार से बताऊंगा क्योंकि काफी बड़ा विषय हो जाता है, पर मैंने अक्सर देखा है कि लोग बोलते हैं, लोगों से समझ, क्योंकि मैं भी शुरुआत में समझता था कि निर्वाण मतलब भाई अभी उसमें कोई इच्छा उत्पन्न होती नहीं होंगी, वो तो एकदम एकदम मतलब निर्जीव जीवन, बिल्कुल निर्जीव जीवन। लेकिन मैं बताऊं कि निर्वाण मतलब तृष्णाओं का अभाव, वहां पे तृष्णा उत्पन्न नहीं होगी, निर्वाण, ये समझ लीजिए आप। शून्य ये भी प्रॉपर वर्ड नहीं हो सकता है। ओके भंते आपके पीछे वाले भंते आपके सीनियर हैं जी, बिल्कुल सीनियर है, इसलिए उन्होंने कहा ना चुप रहिए, इसलिए मुझे चुप मतलब आवाज कम करनी पड़ी। मैं भी शायद से कुछ काम कर रहे होंगे, दैट्स वाई। महाराष्ट्र से है, हाँ, इसलिए मराठी बोला उन्होंने।
मिनी जी अनम्यूट कीजिए।
या थैंक यू संदेश। अ, अ, या अ, भंते जी और एक प्रश्न था, जो अभी जो लेडी ने प्रश्न पूछा था कि मन में आ रहा है अकुशल और निकालना है बाहर, तो उस पे आपने अभी बताया थोड़ी देर पहले कि धम्म सुनना चाहिए, तो वो एक है।
हम्म।
और दूसरा, अम, तो कोई चैंट भी कर सकते हैं थोड़ी देर, मतलब बहुत ही बहुत ही अशांत हो गया मन, मतलब कुछ बोला नहीं लेकिन, लेकिन फिर भी अपने आप को थोड़ा शांत तो करना पड़ेगा ना, नहीं तो फिर प्रेजेंस ऑफ माइंड चली जाती है, बाकी की चीजों में ध्यान नहीं लगेगा फिर। तो इवन दो आप ट्राई करेंगे कि उस चीज के बारे में आप कुछ नहीं करेंगे, लेकिन उसको माफ कर दे या लेट गो करे, बट बाकी की चीजें करने के लिए तो अपना ध्यान चाहिए ना आपको, तो वो कैसे लाएंगे प्रेजेंट में? उसके लिए ब- धम्म सुनना is first thing. Second thing would be कुछ चैंट कर सकते, कौन सा सुत्त या कौन सा कुछ चैंट करना चाहिए जिसे आ जाए तुरंत वहाँ।
जो सूत्र आपको पाठ है, जिस गाथा को अच्छे से आप गा सकते हैं।
हम्म, ओके, जैसे मैत्री कर सक, कर सकते हैं।
जी बिल्कुल, जो आपको गाने में सबसे अच्छा लगता है।
ठीक है। अच्छा, ओके, तो वो सबसे इजी।
बिल्कुल गाथा है बहुत सारी, जयमंगल गाथा है, नरसिंह गाथा है, नरसिंह गाथा कितनी प्यारी है।
अच्छा, ओके, तो
इन गाथा को लर्न कर लीजिए, जो गाता है ना वो गाने लायक है। जयमंगल गाथा, महामंगल गाथा, नरसिंह गाथा, इन गाथा को एकदम अच्छा। और फिर अगर आप थोड़ा थोड़ा रैप टाइप में, रैप टाइप में चाहिए तो आठनाडी सुत्त है, सती पट्ठान सुत्त है, पट्ठान है,
हम्म,
उसको तो बोलने में इतना आनंद आता है। आहा। एक बार ऐसे हम रात में ले रहे थे महापरित्राण, तो मैं और धम्मदीप बनते थे, हम दोनों का बहुत ही अच्छा जमता है रात में महापरित्राण, तो हमारा बीच में सब सो गए थे, फिर हम दोनों ने जब शुरू किया तो सभी के सब उठ गए थे, और उसके बाद से उनको नींद नहीं आई।
<laughs> That's really good.
तो जो आपको बोलने में आनंद आता है, मजा आता है, बहुत अच्छा लगता है, है ना, वो वो गाइए।
और खुद सीखिए बोलना एकदम, करने में तो अच्छा, जैसा गा के होता, जैसे सुर में होता, गुनगुनाइए ना आप उसको।
अच्छा।
और शब्दों के साथ है तो और भी अच्छा, फिर तो अर्थ के साथ तो और भी अच्छा है।
अच्छा। हम्म, ठीक है। या क्योंकि चैंटिंग से मेरे को थोड़ा कूल ऑफ होता है जल्दी, that I have seen.
hmm,
सो या टेक्निक बेसिकली <laughs> जब तक कंप्लीटली ये नहीं होता है, उपेक्षा नहीं आती है, तब तक तो टेक्निक थोड़ी लगानी पड़ेगी एटलीस्ट।
बिल्कुल लगानी
<laughs> Thank you, thank you Bhante ji.
बिल्कुल।
साधु साधु साधु।
और कोई? भंते लास्ट क्वेश्चन, मुझे उन भंते का नाम बताइए। क्यों? पहले मेरा भी प्रश्न है, क्यों? Can we get Pathan Sutta explanation चाहिए आपको पठान सुत्ता का या पठान उसका सुत्ता चाहिए? अनिता जी, आपको पठान का सुत्ता चाहिए या एक्सप्लेनेशन चाहिए? ओ ओके ओके ओके, ठीक है, मैं आपको गूगल में, यूट्यूब पे मिल जाएगा, पर फिर भी मैं उसका भेज दूंगा कुछ ना कुछ, ठीक है। ऐसे ही ओप्पो जी, उनका नाम है सिद्धि रतन भंते, नागपुर में पांच पावली में रहते हैं वो, ठीक है। ओप्पो जी की एक तरफा डिमांड रहती है बहुत। जी बिल्कुल, मैं क्या बताऊँ, अभी मैं बोलना नहीं चाहता क्योंकि वाणी के दुष्कर्म हो जाएंगे, इसलिए दरअसल वो मुझे पसंद नहीं करते। साइकोलॉजी की बुक्स भी रिकमेंड कर दो ना तो show how hormones affect when we get angry. अभी यह सबसे बड़ी बात है अ, मिनी जी कि वो एक किताब में दिया, मुझे बहुत सारी किताबें पढ़ने पड़े, इधर से उधर से, एक एक सिर्फ एक एक इसमें एक एक बात मिलती है। पर अगर फिर भी शायद से बायोलॉजिकल साइकोलॉजी शायद से थोड़ी काम आ सकती है इस, इस केस में। पर अगर हम बुद्धिस्ट पर्सपेक्टिव में पढ़ना है तो हमें फिर बहुत वास्ट लिटरेचर पढ़ना पड़ता है। पर मैं इस पे जरूर एक लेक्चर लूंगा, एक, एक सीरीज लूंगा मैं इस पर लेक्चर की, जिसमें पूरे साइंस और बुद्धिज्म इन दो बातों को लेके हम वो पूरा एक सीरीज लेंगे लगातार दस दिन का या पंद्रह दिन का। उसमें जो साइंस और बुद्धिज्म कैसे मेल खाता है, उसमें बायोलॉजिकल साइकोलॉजी है ना, physical psychology and astrophysics, cosmology and Buddhism, ये जो सारे जो विषय जैसे cosmology, Buddhist cosmology, astrophysics of Buddhism, okay, physics of Buddhism और biological psychology of Buddhism, biology of Buddhism, okay, और ये जो बेसिक मतलब जो बुद्धिज्म और साइंस के जो विषय है उसका हम एक दिन सीरीज लेंगे एक दिन, तो इसके लिए बहुत लंबा समय, छह एक महीने बाद। ओके, पूछिए।
यहाँ एक क्वेश्चन है, अ, मतलब वो उसके रिलेटेड नहीं है एंगर के, but it's like about Buddha transmitting his voice to other, what is called, uh, other plane or whatever. So, um, he used to emit light and he used to use light as a medium, and उसके अंदर से फिर वो अपना साउंड ट्रांसमिट करते थे. तो because sound cannot travel in va- vacuum, sound needs some medium.
Yes, that's right.
So he used to use light for that. Of course, normal person cannot emit that light. <laughs> He used to produce with his Divya Shakti, or I don't know what is the proper word for that. But, uh, he used to use light as a medium.
What's the question?
Yeah, so question is basically वो light जो जनरेट करते थे वो, वो जब बन गए बुद्ध उसके बाद में आता था कि वो जब जन्म लिया तब से उनके अंदर वो कैपेबिलिटी थी।
नहीं नहीं, बुद्ध बनने के बाद पूरी स्थिति में आ जाता है। जैसे वो कसीन, जैसा जो कसीन है, जो, जो, जो दस कसीन बता है समत भावना में, वो कसीनों के बलबूते पे जितने भी रिद्धि बल, जितनी भी ताकत है, वो कसीनों के बलबूते पे ताकत होते हैं। अगर आपने कभी नारुतो देखा होगा, आपने देखा क्या नारुतो? आप एनिमे देखते हैं? Anime?
Yes, lot of them.
Oh, it means you are young. अगर आप एनिमे देखते हैं और एनिमे नारुतो देखिए, नारुतो आप जितने भी एनिमेज में जो भी दिखाते हैं ना, तो वहां पे वो हर एक, वहां पे हर एक इसमें दिखाते हैं, वो जो भी जुत्सु या जो भी करते हैं ना, तो उसमें वो लोग बताते हैं साइंस।
<laughs> हाँ हाँ, देखा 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 है वो सिक्स टेल्ड फॉक्स। हम्म
और जब मैंने बुद्धिज्म पढ़ा और बुद्धिज्म में शमत भावना पढ़ी और उसका मैं देखा, तो मैंने बोला इन लोगों ने सब बुद्धिज्म से ही, मतलब वो सब बुद्धिज्म से मैच करता है।
हम्म।
आज भी अगर आप वहां पे देखिए जो च-, जो चक्रा फिलोसॉफी है, वो चक्रा फिलोसॉफी ने किसने दिया है? बौद्ध धर्म ने दिया है चक्रा फिलोसॉफी।
अच्छा, तो फिर चक्रा फिलोसॉफी एंड वो जो final what they say kundalini awakening at the end of it at the top.
नहीं, वो डिफरेंट है, दैट्स इंडियन ट्रेडिशन, हिंदुइज्म में जाता है। Chakra philosophy bits different from that.
Okay. So chakra philosophy means when all the chakras are properly functioning or activated, then okay, okay.
वो आप नारुतो में देखिए
Then that is actually the full awakening. Is it like that?
या ना यार, हम ऐसा कह सकते हैं, पर कैसा है कि जो है ना, जो रिद्धि बल जो भी ताकत है, ये कैसा है कि जो दस कसीन है, उन दस कसीनों पे, अ, ध्यान कर करके, अ, इंसान को प्राप्त होता है। आपने वाला सुना है क्या? मेरा सत्य शुद्धि प्रवचन सुना है आपने?
नहीं.
हाँ, उसमें मैंने थोड़ा बहुत क्लियर किया है, ज्यादा नहीं, क्योंकि मेरा उस समय ज-, हो गया था, वो मुझे दूसरा जगह प्रवचन देना था, पर मैंने एंडिंग एंडिंग में बताया है उसके बारे में, रिद्धि बल कैसे प्राप्त होते हैं।
रिकॉर्डिंग. हम्म,
तो दस कसीनों के आधारों पर एक क्रम है ध्यान करने का, उस पर फिर उससे जैसे अगर किसी को पानी पे चलना, पानी पे चलना है तो उस प्रकार का ध्यान करता है उस कसीन का, है ना, सूरज को हाथ लगाना है वगैरह वगैरह, ये सब कसीनों के आधार पर होता है।
हम्म,
वो अपने बॉडी में जो, जो पूरे पार्ट्स, जो धातु है उसको और बाहरी धातु को उस प्रकार से देखता है वो अपने, जिस प्रकार अगर जो, अ, क्वांटम फिजिक्स में एक थ्योरी है, इंटेंगलमेंट थ्योरी, इसके थ्रू पता चलता है कि हर चीज कनेक्टेड है, चाहे कितनी भी दूर क्यों ना हो।
हम्म,
आपने पढ़ा होगा एंटेंगलमेंट थ्योरी, तो उसके हिसाब से ये सब पॉसिबल हो जाता है।
हम्म, Okay. Okay. Yeah, it is possible, I think, because uh, अगर मेरे में सपोज थॉट आया कि uh, some person should call me and immediately the person calls you, so <laughs> it is possible sometimes.
Will discuss on, या will. आपने वाला, वाला देखा क्या Schrödinger cat experiment?
Yes, yes, वो देखा है, सुना भी है उसका, मैंने बॉस्टन मैसाचुसेट्स का ये
यस, मेरे ख्याल से आपने, आपका एजुकेशन क्या है?
एजुकेशन अलग है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग किया है और एमबीए किया है, but I love quantum physics and universe के बारे में मैं बहुत करते रहती हूँ।
Even me too. Quantum physics is my favourite, biological psychology is my favourite, astrophysics.
Psychology also is my favourite.
तो which, which scientist your favourite?
<laughs> वही सब। Scientist as such favourite बोल नहीं सकती हूँ, बट आई कैन से पहले आइंस्टाइन था, बट अभी आइंस्टाइन नहीं है। <laughs>
मेरा ही buddha पढ़ने का तो आइंस्टाइन फेवरेट नहीं रहा।
यस, पहले था आइंस्टाइन फेवरेट, बट अभी सब पूरा हिल गया है सिस्टम।
आप मिचियो काकू की किताब पढ़िए, मिचियो काकू फिलहाल अच्छा लिख रहे हैं, काफी क्रिएटिव लिखते हैं, उनकी किताबों से।
हाँ, उसका future of future of mind पढ़ रही हूँ, फ्यूचर ऑफ माइंड।
हाँ, मेरे पास भी थी नागपुर में, पर यहाँ पे आने के कारण मुझे बहुत सारी किताबें नागपुर में रखनी पड़ी। फ्यूचर ऑफ माइंड मैंने थोड़ी बहुत पढ़ना शुरू की थी वो, पर आप उसकी वो वाली पढ़िए फ्यूचर ऑफ ह्यूमैनिटी, उसमें बहुत अच्छा दिया है। हाइपर स्पेस, वो भी किताब उनकी काफी अच्छी है।
Sure, I definitely.
हाइपर स्पेस पढ़ेंगे तो काफी अच्छा आना, पर ह्यूमैनिटी पढ़ी, द फ्यूचर ऑफ ह्यूमैनिटी, वो काफी अच्छा है।
Sure, sure. Thank you, thank you.
कोई और? You can also read his God equation. Oh, Einstein का? आपकी एज क्या है Oppo ji? Michio Kaku is my favourite scientist, Michio Kaku, really is so creative. आपकी एज क्या है ओप्पो जी? नहीं, मैं, मेरा ऐसा इंटेंशन नहीं था व्हाट इज इन एज, दरअसल कि एक आश्चर्य होता है, है ना, कि एक ऐसी उम्र में या देखिए मतलब एक आश्चर्य है उसको लेके, इसलिए मुझे वो जानने का उत्सुकता हुई कि आपकी उम्र क्या है, क्योंकि अक्सर मिचियो काकू को फिलहाल तो यूथ पढ़ रही है इसलिए, और वो जो क्रिएटिविटी लगती है उस बात को कनेक्शन करने के लिए बुद्धिज्म और so that's why I asked. अभी आपको ज्यादा ही फिलोसॉफिकल हो रहे हैं,
साधु साधु साधु। अगर किसी को क्वेश्चन होगा तो प्लीज पूछिए, क्योंकि टाइम भी हो चुका है
बहुत ज्यादा।
और आज का सेशन बहुत अच्छा कन्वर्ट हो गया कि क्वेश्चन आंसर में बहुत सारे क्वेश्चन निकले।
हम्म, वन मोर, मिनी जी का वन मोर क्वेश्चन है।
हाँ <laughs> मिनी जी आप अनम्यूट करके पूछिए, हैंड रेज।
ओप्पो जी को लेके मेरे मन में बहुत क्यूरियोसिटी है।
हेलो या या भंते जी अम, क्योंकि आप साइकोलॉजी भी पढ़ रहे हैं इसलिए मैं ये क्वेश्चन पूछ रही हूँ।
हाँ।
मैंने ब्रायन वीस की बहुत किताबें पढ़ी है तो उसमें past life regression Brian Weiss Many Masters Many Lives वाला ऑथर तो उसमें उसने बहुत पास्ट लाइफ रिग्रेशन के बारे में बहुत अ, लिखा है बहुत सारे मतलब चीजें हैं उसमें पास्ट लाइफ के बारे में which is I think one of the Pubbanusati I think is uh, जो रहता है is something related to that but but yeah these people are using uh, some physical techniques not they don't have any enlightenment power.
Brian Greene. No, no, no. The, the thing is that in the past life regression, what he is doing, he's uh, going the inner consciousness, also the subconscious, and the, in the depth of the consciousness, और वो खुद देखता है, जिसको हिप्नोटाइज किया जाता है वो देख पाता है, ये नहीं देख पाते। और पुब्बे निवासन सती में क्या होता है, वो जो होता है वो खुद देख पाता है, इसलिए फर्क होता है। और उसके लिए बहुत अभ्यास करना पड़ता है। जो उसका जो है ना, उसमें देखिए चित्त के बिना एकाग्रता, एक, बिना चित्त के बिना एकाग्रता, एकाग्र, एकाग्रता के ये भी संभव ही नहीं है। और चित्त अगर एकाग्र हो गया तो वो कहीं पे भी पेनिट्रेटिव हो सकता है।
हेलो।
हाँ जी बोलिए।
हाँ, वंदामी भंते जी,
हेलो।
मैं अभी अभी ज्वाइन हो चुका हूँ, तो इस विषय पर आपकी चर्चा हुई है या नहीं ये मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे एक सवाल पूछना था कि ये जो अदृश्य अनंत विज्ञान है, जिसे ये अदृश्य अनंत विज्ञान,
क्या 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 विज्ञान चेतना के बारे में, समाधि की बात कर रहे हैं आप?
अदृश्य अनंत विज्ञान, conscious field infinity,
Okay okay,
conscious field infinity, तो ये अ, हमारे जो गुरुजी है डॉक्टर एम पी थोरात, इन्होंने अ, अ, थोरात थोरात
थोड़ा वो जो पद्मश्री वगैरह है वो?
नहीं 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 नहीं, डॉक्टर एम पी थोरात अमरावती में रहते हैं। उन्होंने डॉक्टर अंबेडकर, आधुनिक विज्ञान आणि भारत आणि मानव आणि मानव ऐसा हिंद मराठी में दो किताबें नागपुर यूनिवर्सिटी ने उनकी प्रकाशित की हुई है।
हम्म, हम्म, जी।
उन किताबों में उन्होंने ये कंसेप्ट जो है मैंने अभी आपसे पूछा वो बताया था, कॉन्शियस फील्ड इन्फिनिटी जो है वो जो है कॉन्शियस फील्ड इन्फिनिटी यानी अदृश्य अनंत विज्ञान, विज्ञान ऐसा बोलेंगे हम उसको मराठी में या हिंदी में।
हम्म, हम्म।
तो उसके बारे में थोड़ा सा आ, आपकी वाणी से कुछ सुनने को अगर मिला तो मैं उपकृत हो जाऊंगा।
एक तो सबसे पहले मुझे आप उनकी किताब की फोटो, ऊपर के कवर की फोटो भेज दीजिएगा, ठीक है?
अच्छा अच्छा, हाँ।
जी हाँ। और आपने पहली बार अटेंड कर रहे हैं क्या मेरा लेक्चर?
अब जी, मैं पहली बार अगदी हाँ, जी, पहला।
ओके ओके। सो ओके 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 तो ठीक है, जो कह रहे हैं ना दरअसल वो जो वहाँ पे बात कर रहे हैं buddha बुद्धिज्म में या भारतीय संस्कृति में आठ प्रकार नौ प्रकार के ध्यान है, ठीक है।
ही है। हाँ भंते जी। हम्म। हम्म। जी।
उसमें से जो ये सातवां ध्यान है जिसे हिंदी में कहा जाता है विज्ञान चेतनन, ठीक है, विज्ञान चेतन, ठीक है।
अच्छा।
तो जब इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन होता है या इसको जब शब्दों के रूप में समझने की कोशिश की जा रही है तो बहुत भ्रांति उत्पन्न हो रही है। कई सारे लोग इसे इन्फिनाइट कॉन्शियस के रूप में ले रहे हैं या कई सारे लोग ऐसा समझ रहे हैं कि विज्ञान हर जगह है, हर जगह पाया जाता है तो उसमें भी हर जगह तैर रहा है वगैरह, ऐसे अर्थ में लेते हैं। लेकिन ये जो यहाँ पे जो हम समझ रहे हैं इन्फाइनाइट कॉन्शियसनेस, तो इसको आप देखिए जब हम रियलिटी की बात करते हैं, आपका आपका मतलब आपका साइंस फील्ड रहा है क्या एजुकेशन में, या आप उस हाँ, तो पर आप से विज्ञान में ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं जो बेसिक फंडामेंटल ब्लॉक्स है इस रियलिटी के, है ना, मतलब जो रियलिटी जो भी क्रिएट हो रही है, जो भी जो विश्व पूरा निर्माण हो रहा है, तो इसके जो बेसिक ब्लॉक्स है वो है कॉन्शियसनेस, ठीक है।
जी नहीं, आर्ट आर्ट आर्ट। जी। हाँ। बेसिक ब्लॉक्स।
हाँ, this are basic fundamental realities और बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स, ठीक है।
हम्म, हाँ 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 जी।
तो जब वहां पे क्या कह रहे हैं कि आपको जो ये विज्ञान है, ये विज्ञान मतलब जो कॉन्शियसनेस है, हर जगह देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि सबसे पहले आप खुद कॉन्शियस, इसलिए आप इन सबको जान पा रहे हैं।
जी।
आपके कॉन्शियसनेस के कारण ही क्या हो पा रहे हैं, आप जान पा रहे हैं। अभी मॉडर्न रिसर्चर्स में भी आ, जो कॉन्शियसनेस है इस पे बहुत रिसर्च हो रही है कि व्हाट इज कॉन्शियसनेस। साइकोलॉजी की भाषा में इसे एक सिंपल अर्थ में समझने के लिए अवेयरनेस में लेते हैं, बट कॉन्शियसनेस व्हाट इज, ये कैसे बना हुआ है कॉन्शियसनेस, इस पे बहुत रिसर्च है कि कॉन्शियसनेस को भी एक इंफॉर्मेशन के रूप में ले, ऐसे कई सारे जो बातें इस कॉन्शियसनेस को लेके है। और ऐसा साइंस में कहा जाता है कि अगर कॉन्शियसनेस किससे बना है, कैसे जनरेट होता है, अगर ये पता चल जाए तो कई सारे जो साइंस को लेके जो डिफिकल्टीज, जो मिस्ट्रीज है, वो क्या हो जाएंगी, सॉल्व हो जाएंगी, ठीक है। फिर भी इस कॉन्शियसनेस को बिना समझे के कारण कोई कोई अल्टीमेट कॉन्शियसनेस की बात करता है, सुपर कॉन्शियसनेस की बात करता है, तो ये सब ऐसे इस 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 अर्थ में गॉड को समझने की कोशिश करता है। बट व्हाट कॉन्शियसनेस एक सिंपल अर्थ में लीजिए तो कॉन्शियसनेस एक डिपेंडेंट फैक्टर है, मतलब कॉन्शियसनेस अपने आप में सर्वे सर्वा नहीं है, कॉन्शियसनेस एक निर्भर तत्व है, ठीक है। वो हमेशा निर्भर ही किसी ना किसी के निर्भर भी उत्पन्न होता है। तो भले ही हम कहने को सरल अर्थ में कहते हैं कि कॉन्शियसनेस हर जगह पाया जाता है, पर एक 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 कैसे कहेंगे हम उसे, इंडिपेंडेंट रूप में नहीं, निरपेक्ष रूप में नहीं मिलेगा हमें कॉन्शियसनेस, सापेक्ष रूप में ही मिलेगा। तो भले हम इसे कह, कह भले कह रहे होंगे कि इन्फाइनाइट हर जगह है, मतलब उसे इन्फाइनाइट, इससे कोई सीमा नहीं है, इसको आप इतने स्तर पर बढ़ा सकते हैं। साइकोलॉजी में भी अल्टर स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस की बात की जाती है।
अगर अल्टर स्टेट पे है, क्योंकि कॉन्शियसनेस जिस कॉन्शियसनेस जिस एक्शन से होता है या कॉन्शियसनेस जिस चीज से होता है, आ, उसकी वैसे ही वेव्स हो जाती है, जैसे alpha waves, gamma waves, beta waves. अगर एकदम अलर्ट कॉन्शियसनेस है, एकदम फोकस माइंड है, तो एकदम अल्फा वेव्स हो जाती है। एकदम डीप स्लीप में उसकी क्या है, डेल्टा वेव्स हो जाती है। तो कॉन्शियसनेस को समझना एक बहुत डिफिकल्ट बात हो जाती है। पर अगर मुझे सरल शब्द में अगर आपने जो पूछा है कि व्हाट इज इनफाइनाइट कॉन्शियसनेस, तो इनफाइनाइट कॉन्शियसनेस वहां पे जो अर्थ समझाया जा रहा है कि विज्ञान अभी हर जगह पे है। जो भी जीव तक जीव आपको मिलेगा वहां पे हर जगह क्या मिलेगा, विज्ञान देखने के लिए मिलेगा। इस अर्थ में वो समझाया गया है। मैं सम, मैं समझता हूँ कि ये समझना कठिन है और समझाने में भी कठिन है,
हाँ। हम्म, हम्म। सर बहुत वंद- हम्म।
पर जब चित्त, हाँ
जी जी जी।
आप कुछ बोल रहे थे।
नहीं नहीं नहीं, नहीं, ये जो आपने कहा कॉन्शियसनेस डिपेंडेंट है,
हम्म।
वो स्वयंभू नहीं है,
हम्म।
तो इससे भी ये पता चलता है कि अगर वो डिपेंडेंट है तो ऐसी कोई जगह ही नहीं कि जहाँ पर कॉन्शियसनेस नहीं होगा। यह आपसे बात से मुझे पता चल रहा हूँ।
हम्म।
ऐसे आप कहना चाहते हैं, ऐसे मुझे लग रहा है।
जी, नाम और रूप दोनों मौजूद होंगे। एक मटेरियलिस्टिक प्रॉपर्टी भी होंगी, एक मटेरियलिस्टिक मतलब मटेरियल एंटाइटी भी होंगी।
हाँ। हम्म,
ठीक है, अगर वो एग्जिस्ट कर रहा, अगर वो स्पेस में एग्जिस्ट कर रहा है, मतलब कि स्थान पे एग्जिस्ट कर रहा है वो, तो ऑफ कोर्स उसका मटेरियलिस्टिक रूप भी होगा और वो किसी ना किसी टाइम में एग्जिस्ट कर रही होंगी, और टाइम में एग्जिस्ट करने के कारण वो नष्ट भी होंगी
हम्म, हम्म, हाँ। हम्म,
वो समय में, क्योंकि अगर वो स्पेस में एग्जिस्ट कर रही है तो फिर टाइम भी वहां पे लागू हो जाता है।
हम्म, मस्त, हम्म, हम्म, हम्म,
स्पेस और टाइम दोनों अलग नहीं है। अगर वो कहीं भी, भी एग्जिस्ट कर रही है तो स्पेस और टाइम इससे वो बन जाएगा, और स्पेस और टाइम से बनने के कारण वो अपने आप अनित्य हो जाएगा,
हम्म,
कभी ना कभी वो भी नष्ट होगा। तो इनफाइनाइट उसको इस अर्थ में मत लीजिए कि वो हमेशा मौजूद रहेगा, उसको लीजिए कि वो हर जगह मौजूद रहेगा।
हम्म, हम्म, हर जगह।
पर जैसे मौजूद कैसे रहेगा, नाम और रूप दोनों इसमें मौजूद रहेंगे वो।
हम्म, हाँ, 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 वो, हाँ, वो,
ठीक है, क्योंकि अगर बिना रूप, बिना रूप के तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि किस किसके द्वारा उत्पन्न हो रहा है वो, और जो भी उत्पन्न हो रहा है वो नष्ट होगा।
तो रूप है तो मटे मैटर है।
नाम है,
हाँ, हाँ,
नाम है तो रूप है, रूप है तो नाम है।
नाम है तो रूप है, रूप है तो नाम है।
अन्योन्यतत्व, इंडिपेंडेंट, इंटरडिपेंडेंट, उसी को जीव कहेंगे हम।
अन्य अन्य तो हाँ, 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 यूं कहेंगे, हाँ, हाँ, हाँ। तो उसको, हाँ, उसको ही, उसको अगर मैटर का स्वरूप दिया गया तो, तो और सच हो जाता।
दैट्स अ लाइफ.
बहुत बहुत धन्यवाद भंते जी। साधु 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 साधु। वंदावी भंते।
ये जो है ना, जो माइंड मैटर के जो सवाल है या जो आप जो पूछ रहे हैं मिनी जी, ये कैसे जब हम पट्ठान को समझेंगे ना, पट्ठान के दृष्टिकोण से तब क्लियर होगा, क्योंकि माइंड और मैटर ये जुड़े हुए हैं या अलग है, इसके लिए 24 फोर्सेस, मतलब ट्वेंटी फोर्सेस, 24 फोर्सेस है जो काम करते हैं इनको जोड़ रखने का, अलग करने का या एक दूसरे का सहारा लेने से। तो जब हम पट्ठान समझेंगे तभी हम नाम रूप का आपसी तालमेल, आपसी क्रिया, आपसी आदान प्रदान समझ पाएंगे, क्योंकि इस पूरे चीज को कार्यान्वित होने के लिए 24 टाइप्स ऑफ फोर्सेस, 24 तरह के फोर्स काम करते हैं। हेतु पच्चय, आरंभ पच्चय, अधिपति पच्चय हो, अनंतर पच्चय, समंतर पच्चय हो, विगत पच्चय हो, अविगत पच्चय हो, अन्य पच्चय हो, पश्चात पच्चय हो, पुरजात पच्चय हो, ऐसे फोर्सेस काम करते हैं। तब जाके हम ऐसा नहीं कह सकते कि मन के कारण रूप उत्पन्न हो रहा, और ना हम ऐसा कह सकते कि रूप के कारण मन उत्पन्न हो रहा है। ठीक है ना, हम ऐसा कह सकते कि पहले वेदना आती है, बाद में संज्ञा आती है, बाद में संस्कार आता है, बाद में विज्ञान आता है। इसमें कोई क्रम नहीं है। कभी कभार वेदना के कारण भी सब हो सकते हैं, और कभी कभार संस्कार के कारण भी सब हो सकते हैं, और सबके कारण वेदना भी हो सकती है। एक के कारण सब, सबके कारण एक ऐसा भी हो सकता है, और कभी कभार आगे पीछे, कभी कभार एक साथ, ऐसा बहुत सारे फोर्सेस काम करते हैं यहाँ पे। तो जब उसमें जाएंगे तब हम समझेंगे। आप सती पट्ठान लोगे क्या प्लीज? सती पट्ठान ऑलरेडी बनते बनते गुणानंद जी ले रहे हैं सोलह आनापान पे हुए, पर मैं, मैं सती पट्ठान नहीं कहा, मैंने पट्ठान कहा। देखिए सती पट्ठान अलग हो जाता है और पट्ठान अलग हो जाता है, ठीक है, पट्ठान अभिधम्म का विषय हो जाता है। तो आ, मैं लूंगा पर कभी आराम से लूंगा। ये कहा जाता है कि अरूपावचर में रूप नहीं है, पर अरूपावचर में भी रूप रहता है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि रूप ना हो। अगर वहां पे रूप नहीं है, सिर्फ नाम है, तो फिर नाम तो आत्मा बन जाएंगे। आत्मा से कैसे भिन्न होगा संकल्पना? वो रूपावचर में भी रूप होता है, पर वहां पे रूप अनुभव नहीं होता है, रूप बहुत सूक्ष्म होता है, बहुत ही सूक्ष्म। इंद्रिया नहीं होती वहां पे, इंद्रिया नहीं होती, याद रखिए। और रूपावचर वहां पे इस रूप में, क्योंकि हम उस रूप उसको कहते हैं पाली साहित्य में जिसमें परिवर्तन होता है, आकार होता है, जिसके हमेशा परिवर्तन होता है। तो रूपावचर में रूप का अपना आकार नहीं होता है, पर रूप होता है और उसमें परिवर्तन नहीं होता है। Dependency is on external source. Uh, sorry, ये जरा इस आपको जवाब दीजिए मुझे साल्वे जी। Now people use sound frequency to release good hormones. Is it possible to do? Yes, is it possible because क्योंकि स्पर्श हो रहा है, और जब भी स्पर्श होता है किसी इंद्रिय को तो उसको लेके वेदना उत्पन्न होती है, और वेदना उत्पन्न हो रही है तो फिर तनाव उत्पन्न होगी, और वेदना के अपने अलग अलग हार्मोन्स होते हैं। यस, इट इज पॉसिबल क्योंकि स्पर्श हो रहा है, स्पर्श हो रहा है, हार्मोन्स का स्पर्श हो रहा है, तो ऑफकोर्स पॉसिबल है, ठीक है। But dependency is on external source. Dependency is not, हम डिपेंडेंसी लागू उस सिद्धांत पर जो उत्पन्न होती है, ठीक है। So if mind can be controlled by itself without outside source then it will be better control. Yes, okay.
मैं भी इसलिए चैंट करना चाहती हूँ। आजकल चैंट में नेचुरल बुद्धिज्म बहुत चल रहा है, मैं हो रहेंगे क्यों? देखिए, अपने क्या बोलते हैं, टेस्ला ने भी कहा है कि अगर आपको यूनिवर्स की लैंग्वेज समझना है तो you have to understand everything in the frequency, waves and vibrations. Okay okay. भगवान ने कहा है रूप लोक को, ये बुद्धिस्ट नन, अच्छा ये मुंबई वाले नन है क्या? भगवान ने कहा है अरूप लोक को विपस्सन नहीं दे सकते क्योंकि उनका मैटर नहीं होता है। बुद्धिस्ट नन ये कौन है? बुद्धिस्ट नन ये कौन है? मुंबई वाले हैं क्या ये?
हाँ हाँ, ए अनागरिक है।
वो जो मुंबई वाले हैं
हाँ हाँ,
उनके माइक ऑन करो।
ओके।
आप क्या बोला था थोड़ा स्पष्ट बोलिए। आप कीजिए अनम्यूट।
हाँ।
हाँ, वंदामी भंते जी।
मंगल हो।
वंदामी भंते जी। हाँ, विपश्यना में सिखाया जाता है जो जिनको रूप नहीं अनु- अ, होता है उनको मतलब भगवान अ, पहले तो उन्होंने देखा है कि उनके जो गुरु थे उनको वो दे, देना चाहते तो उनको अ, वो अरूप रूप में पैदा होते हैं, इसलिए उनको विपश्यना नहीं दे सकते हैं। तो फिर उनको मैटर कैसा हो सकता है? मैटर नहीं है इसलिए वो विपश्यना नहीं दे सकते।
वहां पे मैटर इंद्रियों के रूप में नहीं होता है, ठीक है?
हाँ जी।
वहां पे मैटर इंद्रियों के रूप में नहीं होता, इंद्रियों के रूप में,
हाँ हाँ।
ठीक है। पर वहां पे जो ये अपने जो है ना चार महाभूत, उस रूप में होता ही है। जैसे कि अमीबा आप पकड़ लीजिए, पर अमीबा को तो हम ऐसा नहीं बोल सकते, उसका उदाहरण कर, करेक्ट नहीं है, पर वहां रूप होता ही है। चित्त कैसे उत्पन्न होगा बताइए, आप सोचिए। वहां पे चित्त काहे पे उत्पन्न होगा?
पर भगवान ही बत, बताते हैं ना कि उन्होंने, पर भगवान ही बताते हैं कि शुरुआत में वो जिनको देना चाहते थे वो अरूप लोक में है, इसलिए उनको हम विपश्यना नहीं दे सकते। फिर पांच लोगों को दिया।
वो कौन से असह्य असह्य ब्रह्मलोक में गए थे वो?
हाँ जी।
उस ब्रह्मलोक में संज्ञा ही नहीं थी ठीक से, वो पागलों की तरह जो है वो नर्क से कम नहीं है वो। सोलह प्रकार के ब्रह्मलोक में एक ब्रह्मलोक है जहाँ पे भूल भी उत्पन्न नहीं होना चाहिए।
नहीं, भगवान ने कहा है तो फिर ऐसा क्यों कहा है, ये पूछना है मुझे फिर।
आप मुझे रेफरेंस भेजिए उस सूत्र का, मैं पढ़ के बताऊंगा आपको, ठीक है फिर?
अच्छा अच्छा। हाँ, दस दिन के कोर्स में सिखाते हैं विपश्यना में।
हाँ
विपश्यना में सिखाते हैं ये।
हाँ, विपश्यना में कुछ बातें गलत भी सिखाते हैं।
नहीं, अ, इसमें भी हमने सुना है जो अ, त्रिपिटक त्रिपिटकधारी है उनसे भी सुना है।
हाँ, तो उन्होंने किसी और अर्थ में समझाया होगा, तो भी आप मुझे बार भेज दीजिएगा, मुझे स्पष्ट कर दूंगा, ठीक है?
हाँ हाँ हाँ। और दूसरा आपने जो बोला था कि भाई भ- भगवान के पास जो भी हम फूड वगैरह रखते हैं हमने ग्रहण नहीं करना चाहिए, तो क्यों ग्रहण नहीं करना चाहिए?
ओके।
क्योंकि बहुत सारे लोग थाईलैंड में भी भगवान के सामने फल फ्रूट रखते हैं तो वो खाते ही होंगे ना।
नहीं, क्योंकि हमने दे चुके हैं ना उसको, हम उसको दे चुके, दी हुई चीज हम फिर से स्वीकार कर रहे, वापस ले रहे, वैसी बात हो जाएंगी ना। जो मानसिक चेतना ही रहेंगी वो उतना त्याग, मतलब वो पूरी तरीके से छोड़ नहीं पाएंगे उसको, संस्कार उसके लिए रह- मौजूद रहेंगे। आपने उसको दे दिया ना तो उसको आप वापस नहीं ले सकते।
वो नहीं, पर वो किसी को तो देना ही है ना भंते जी, वो तो।
हाँ, तो वही ना, किसी और को दीजिए ना, बाहर जल दिए जानवरों के लिए, बाहर रख दीजिए, जानवर खाएंगे। और दूसरी बात, आप उसे खुले में रखते हैं,
नहीं, जानवर को ही, जान इंसान को ही दे, इंसान को भी दे सकते हैं क्या?
इंसान को कैसे, क्योंकि खुले में रहता है ना, उस पर डस्ट बैठती होंगी, कुछ कीड़ा उड़ा गिर गया, कुछ हो गया, इसलिए इस इस अर्थ
नहीं नहीं, फल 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 वगैरह फल वगैरह रखते हैं वो बोल रही मैं।
में मेरा ये मत रहेगा कि ना दीजिए तो अच्छा है।
फिर भंते जी इतना पूजा में रखते हैं और लोग खाते भी है वो पूजा में रखा हुआ, तो फिर वो गलत है क्या?
नहीं नहीं नहीं, उसमें उसमें अलग हो जाता है।
हाँ।
उसमें भंते में देते हैं और उसमें उद्देश्य पहले से ही वो रहता है कि इसकी प्रसाद बनेगी, कि उसमें उद्देश्य पहले से ही वो रहता है कि इसका भी प्रसाद बनने वाले और सब में बांटने वाले हैं।
हाँ। हाँ, तो थोड़ा अच्छा अच्छा, वो बताइए थोड़ा सा डिटेल में।
जब हम लाते, जब प्रसाद के लिए लाते हैं तो उसमें पहले से उद्देश्य वो रहता है कि बाबा ये भंते को जाएगा और ये बाकी सभी को प्रसाद दूंगा, उसमें हम बुद्ध के लिए नहीं रखते। तो चेतना रहती है, चेतना के आधार पर ना, चेतना उसमें पहले से ही रहती है कि ये इतना भंते को जाएगा, ये भंते को दान देना है और बाकी इसकी प्रसाद बनानी है। पहले से पता होता है कि हाँ इसका इसका करना है। पर जब हम बुद्ध के लिए रखते हैं वो बुद्ध के आगे में, तो मैं ये बुद्ध और असीम सत्वों के लिए रख रहे हैं, तो इसमें हम चुन नहीं सकते इस सत्व देना है उस सत्व देना है कि मैं खा लूंगी होने के बाद, तो आपकी चेतना तो दूषित हो रही है ना वहां पे। इसलिए उसको ऐसे स्थान पर रख दो, कोई भी खा लेगा जानवरों में। ओके
नहीं, जो जानवर को ही क्यों देना है भाई, इंसान को भी दे सकते हैं ना।
ठीक है, आप दे सकते हैं ना, मना ही नहीं है।
क्योंकि अभी थाईलैंड में इधर उधर बहुत सारे फल फूल लगते हैं, वो तो बांटने के लिए।
लेकिन देखिएगा आपकी चेतना अगर साइकोलॉजिकली बोलूं, सूक्ष्म तौर पे कहूँ, तो आपकी चेतना वह अटके रहेंगी जब तक आप किसी को देंगे नहीं, नहीं किसी मनुष्य को वो फल।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ, ये ये तो देना ही है ना भंते जी, देना ही चाहिए।
हाँ, लेकिन लेकिन आपने वहां पे आपने क्या है कि आपको किसी को देना है अभी, आपने भगवान के पास रखे, फिर समय होने वाले को पता है किसी मनुष्य को देना है खाने के लिए, तो आपकी चेतना वहां अटकी, अटकी रहेंगी। और क्या पता मृत्यु के समय वही उत्पन्न हो जाए, अरे यार वो भगवान के सामने फल रखे हैं, किसी को देना है खाने के लिए, वही लेके मरोगे तो क्या पता वो बाकी किसी कीड़े में उत्पन्न हो जाओ।
हम्म।
जिस प्रकार वो भिक्षु हुआ था एक किसी चीवर की चीवर के कीड़े में उत्पन्न हो गया था, और मरते समय अरे ये आता कि अरे भगवान के सामने फल रखे हैं और वो देना रह गया, और वही चित्त लेके मर गए, तो क्या पता उसी कीड़े में उत्पन्न हो जाओ फलों के।
हम्म। हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म, बराबर।
इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ऐसा रख के मत दीजिए कि मनुष्य को दे दूंगा खा लेंगे, छोड़िए वो वो देवी चीज को वही छोड़िए, आप क्यों उसको पकड़ रहे हैं, समझे?
ठीक, हाँ ठीक ठीक।
तो
वो फेंकने में ना जाए इसलिए हम पूछ रहे हैं।
फेंकना नहीं होता कभी भी। आपको क्यों लग रहा है कि फेंक रहा है? हम उसको किसी ना किसी जानवर के लिए रख रहे हैं,
हम्म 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 हम्म,
ठीक है, ठीक है। दे कान डू विपश्यना, वेदना पच्चया पैया नहीं हो पाता है। दिट्ठी है तो कहीं भी रहे पैया होगा ही नहीं, दिट्ठी रहे और दिट्ठी नहीं है तो कहीं भी रहे पैया हो जाएगा।
बिल्कुल।
वंदामी Bhante ji, please tell about thirty one plane. बाप रे, थर्टी वन प्लेन के लिए हम बताने वाले हैं, लेकिन उसका थोड़ा सा समय लगेगा क्योंकि उसके स्लाइड्स वगैरह बनाने हैं मुझे, ठीक है।